महाराष्ट नवरिर्मान सेना के राष्ट्य अध्यक्ष राष्ठ ठाकरे का पाच जुन को होने वाला अयुध्य दौरा टाला जा सकता है बीते विनो पुने के दौरे पर गए राष्ठ ठाकरे ने स्वास्तकार्णों से अपना दौरा रत कर दिया और मुंबई लोटा है मिली जानकारी के अनुसार राष्ठ ठाकरे के पेर में चोट लग गई है और इसकी सरजरी होने की संभावना है जानकारी के मुताबिक राष्ठ ठाकरे दौरे की अधिकारिक जानकारी डौक्टर के सला लेने के बाद ही देंगे मनसे अध्यक्ष राष्ठ ठाकरे पात जुन को अयोध्ध जाने वाले थे मनसे निकों ने अयोध्या दौरे की तयारी भी शुरू कर दी थी वही राष्ठ के अयोध्या दौरे का उत्तर प्रदेश के नेताओं ने कड़ा विरोध किया था फिर भी राश्ठाकरे अपने अयोध्या दोरे पर अड़े थे 17 अपरेल को ठाकरे ने पुने में घोशना की थी कि वह भगवान राम का आशिरवाद लेने के लिए 5 जुन को अयोध्या जाएंगे वही अयोध्या दोरे को स्थगित करने की जानकारी देते हुए राश्ठाकरे ने ट्वीड भी किया उन्होंने लिखा अयोध्या का दोरा स्थगित कर दिया गया है 22 मई को पुने में होने वाली रैली के बाद फैसला लिया जाएगा राश्ठाकरे के अयोध्या दोरे की गोशना के बाद से ही अयोध्या से साधुसंत और बिजेपी सांसत ब्रजबूशन सिंग ने उनके दोरे का विरोध किया बिजेपी सांसत ने कहा पहले राश ठाकरे को उत्तर भारतियों से माफी मांगनी चाहिए और फिर उन्हें अयोध्या आना चाहिए बाबरी मस्जिद मामले में वादी रहे इकबाल अंसारी ने भी मन से अध्यक्ष राश ठाकरे के अयोध्या दौरे का विरोत किया था किWindy हुआ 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 आप जय किपा हुआ हुआ हुआ